बच्चे पूछते हैं, सर इनकम टैक्स inspector का कोड क्या है? ठीक है, हमें इनकम टैक्स inspector बनना है तो सभी चीज़ें हैं। इंस्पेक्टर ऑफ़ इनकम टैक्स का कोड 22 है, इसके अलावा प्रिवेंटिव का 24 है, एग्जामिनर का 25 है। इस तरीके से अलग अलग आपके कोड्स हैं सभी पोस्ट को लेकर। हमने सबसे नंबर पर आ, सबसे पहले नंबर पर बी तेईस भरा था और हमें बी तेईस यानी सेंट्रल एक्साइज मिला भी। ठीक है? <laughs> चलो तो अब एक छोटी सी बात है कि चलो यार ये जो सफ़र है ना ये सफ़र की शुरुआत हुई तो कैसे हुई? आप लोगों ने प्री के नंबर जाने आप लोगों ने मेंस के नंबर जाने डिस्क्रिप्टिव के नंबर जाने ठीक है? और बहुत कुछ आप लोगों के मन में भी है अभी बहुत सारे मैं कमेंट भी देख रहा हूँ बच्चों के कि सर ये पूछना है ये पूछना है। देखो वीडियो को लाइक करते रहना। जितने लोगों हर कोई एक बार वीडियो को लाइक करो। ये लाइक मेरे लिए नहीं ये लाइक अगली बार आपके सिलेक्शन के लिए होना चाहिए। ये लाइक ये दर्शाए कि वाकई में आपको इस कंटेंट में मजा आया आपने आ, समझा ठीक है आप भी बहुत खुश हो। और आप जो है अगली बार मुझसे प्रॉमिस कर रहे हो कि आप भी जो है अपना रिजल्ट लेकर आओगे और अगली बार सिलेक्शन दिखाओगे। साथ में अभी मैं इस वीडियो में बहुत चीज़ों का खुलासा भी करने वाला हूँ और बहुत सारे आपके डाउट्स को भी क्लियर करूंगा। जैसे सबसे पहला डाउट है, सर आप पढ़ाओगे या नहीं पढ़ाओगे, अब आगे ज्वाइन करोगे नहीं करोगे, तो हर वो चीज़ का मैं आपको सटीक आंसर दूंगा, घुमा फिरा कर कोई बात नहीं होगी, ठीक है। तो देखो ये जर्नी जो है ना ये शुरू हुई थी यहाँ से, जैसा कि मैंने हमेशा कहा था, और यहाँ पर मैंने आपको दिखाया भी था कि सितंबर में पेपर होने वाला था, नवंबर में, और नवंबर के कुछ मंथ पहले भी मैं आपको बता रहा था कि जब लॉकडाउन भारत में लगा था तो हालात ऐसे हो गए थे कि मतलब बयान नहीं करे तो बेहतर है। <laughs> दिल्ली में किराया तक देने की समर्थ नहीं था, ठीक है, तो मकान वकान खाली करके घर जाना पड़ा। और घर जाने के समय में ऐसा रहा कि खेतों में कभी काम कर रहे हैं, कभी इधर जा रहे हैं, मतलब पूरी घर की जिम्मेदारी आ गई थी उस टाइम पे, ठीक है। आज भी जिम्मेदारी है, ऐसा नहीं है, लेकिन तब थोड़ा ज्यादा जिम्मेदारी था, भाई का, बहन का, मतलब सब तरीके से एकदम घर में थोड़ी ज्यादा जिम्मेदारी थी। और खेतों में तक काम करने की नौबत आ गई थी जहां पर मतलब पैसे की इतनी ज्यादा तंगी हो गई थी। फिर तभी से एक रहा कि नहीं यार ठीक है, मेहनत करेंगे, कोई बात नहीं। जैसे आज मैं बच्चों में देखता हूँ, वो हुनर देखता हूँ, वो स्टिल मैं मतलब अपने आप को फील करता हूँ उसमें कि ऐसा नहीं है कि ये लड़का झूठ कह रहा है, नहीं, आज इसके अंदर मैं अपने आप को देख रहा हूँ, आज इसके अंदर मैं अपने आप को महसूस कर रहा हूँ और मुझे महसूस होता है, ठीक है। तो ये जो जर्नी है ना, ऐसा नहीं है कि कभी भी देखो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कौन करता है, कभी भी वही हाई क्लास हाई सोसाइटी के लोग नहीं करते हैं, जो मिडिल क्लास फैमिलीज होती है ना हमेशा वो करती हैं, ठीक है, क्योंकि उनके सपने बहुत बड़े भी नहीं है, बहुत छोटे भी नहीं है, लेकिन वो एक अच्छी जिंदगी जीना चाहते हैं। उन्हें भी पता है कि यार एक अच्छा लाइफ जीना है, लेकिन किस्मत के हारे थे जिसके वजह से जो हम बहुत बड़े घर में नहीं हुए या फिर हमारे पास इतना पैसा नहीं था। तो अब क्या करें, अब पैसा ज़्यादा नहीं है तो आप बीटेक भी नहीं कर सकते, पैसा ज़्यादा नहीं है तो आप जो है आ, मेडिकल भी नहीं कर सकते, मतलब आई I T Y T तो छोड़ो, खैर दूर की बात है, बात करते हैं, मतलब ना इंजीनियरिंग ना मेडिकल। तो उस केस में हमारे पास एक सॉफ्ट ऑप्शन बचता है, सरकारी नौकरी, ठीक है। तो सरकारी नौकरी में भैया कंपटीशन बहुत ज़्यादा है और उसमें जो है मेहनत बहुत ज़्यादा है। मेहनत आप जिस तरीके से करेंगे सफलता आपको उस तरीके से मिलने वाली है।